नमस्कार दोस्तों, मैं वैभव आपका Horizon Academy में स्वागत करता हूं। आज का जो ये टॉपिक है, ये टॉपिक में क्या देखना है, various methods of surface finish measurement. अभी तक इस चैप्टर में क्या क्या देखा है, introduction to surface finish, उसके बाद factors affecting surface finish, advantage of surface finish, बाद में फिर कुछ टर्मिनोलॉजीज थी कि इफेक्टिव प्रोफाइल क्या है, ले क्या, फ्लॉज क्या, वो देखा था। फिर जो RA मतलब क्या, उसका डेफिनेशन देखा था, CLA, RMS, RZ, ये सारा अभी तक देख लिया है। अभी इसके आगे क्या करना है कि ठीक है, ये तो टर्म्स मालूम हो गई, लेकिन अगर एक्चुअल में surface finish मेजर करनी है तो उसको किस किस मेथड्स क्या है उसको मेजर करने के लिए, तो ये आगे के वीडियो में देखना है। तो बेसिकली क्या होता है कि दो मेथड्स है आपके surface finish measurement के। एक तो क्या है कि डायरेक्ट मेजरमेंट है और एक क्या है कंपैरिजन मेथड है। ठीक है, फर्स्ट है कंपैरिजन और एक है डायरेक्ट। कंपैरिजन मेथड को क्या कहते हैं, क्वालिटेटिव कहते हैं, और इसको क्या कहते हैं, क्वांटिटेटिव। ठीक है, अभी इसमें क्या डिफरेंस है मैं बोल देता हूँ कि कंपैरिजन में मतलब क्या आपको पता होना चाहिए कि कंसिडर कर लिए कि एक जॉब है, एक स्क्वायर प्लेट है, इसको क्या किया मैंने मिलिंग का ऑपरेशन करके उसका ऊपर का जो है सरफेस है मैंने क्या किया उसको थिकनेस में लाया है, मतलब उसका ऊपर का सरफेस मैंने निकाल दिया है। अभी मुझको अगर इसका surface finish मेजर करना है तो मैं क्या करूँगा, मेरे पास दो मेथड है, एक मेथड है मेरे पास कंपैरिजन का और एक मेथड है मेरे पास डायरेक्ट का। तो मैं उसको कंपैरिजन को क्या कहते हैं, क्वालिटेटिव कहते हैं। क्वालिटेटिव मतलब क्या, उसमें आपको क्वालिटी पता चलेगी लेकिन उसको आपको नंबर्स नहीं मिलेंगे आपके, मतलब जैसे कुछ 1.2, 0.7, 2.5 RA वगैरह ऐसे कुछ नंबर्स नहीं मिलेंगे आपको। ये जो मेथड है कंपैरिजन मेथड, कंपैरिजन मेथड में क्या करना पड़ता है, सेम मिलिंग मशीन से किए वाला आपके पास क्या रहेगा, एक स्टैंडर्ड वर्क पीस रहेगा। कंसिडर कर ले ये मिलिंग मशीन से फिनिश किए वाला एक स्टैंडर्ड मेरे पास वर्क पीस है छोटा सा। मैं वर्क पीस क्या करूँगा, इसके सामने ऐसे रखूँगा और फिर बाय विजुअल मेथड से, मतलब विजुअल मेथड से मैं क्या करूँगा, ये सरफेस और ये सरफेस को क्या करूँगा, देखूँगा कि ये दोनों बराबर है या नहीं है। इसकी वैल्यू जो है मुझे surface finish की मुझे नोन रहती है। अगर ये दोनों सेम दिख रहे मुझे कंपैरिजन मेथड में तो मैं बोलूँगा ये वर्क पीस ओके है। वही मैं डायरेक्ट मेथड में क्या करता हूँ, मेरे पास एक इंस्ट्रूमेंट रहेगा, इंस्ट्रूमेंट मैं इसके ऊपर रखूँगा और फिर मुझे इंस्ट्रूमेंट वैल्यू बताएगा, ठीक है, वो नंबर्स देगा। इसको क्या कहते हैं, डायरेक्ट मेथड या क्वांटिटेटिव मेथड कहते हैं।
अभी ये जो कंपैरिजन मेथड है, कंपैरिजन मेथड में क्या है कि डिफरेंट टाइप्स है, वो देखना है कि क्या क्या टाइप्स है इसमें। एक पहला तो है visual. It is simply by eye judgement one can gauge the surface texture. Sometimes lenses with illumination can also be use. जैसे मैंने यहाँ पे किया कि बाय विजुअल इंस्पेक्शन मैंने चेक किया, उसके साथ मैं क्या कर सकता हूँ, लेंसेज भी ले सकता हूँ, उसको अगर इल्यूमिनेशन दे के मैंने चेक किया तो भी मुझे पता चल जाएगा। फिर है टच इंस्पेक्शन। टच इंस्पेक्शन में क्या है कि कंसिडर करो मेरे पास दो सरफेसेस है, एक सरफेस है और एक दूसरा सरफेस है। ये दोनों सरफेस के जो इरेगुलरिटीज़ की हाइट है वो दोनों की हाइट सेम है, लेकिन इसमें इरेगुलरिटी थोड़ी स्पेसिंग में ज़्यादा है, इनमें दोनों में डिस्टेंस ज़्यादा है, लेकिन इसमें डिस्टेंस क्या कम है। तो अगर मैं क्या करूँगा, मेरा जो ये फिंगर है उसको फिंगर में ऐसे इसके ऊपर ऐसे स्लाइटली, उसका स्पीड है 25 mm पर सेकंड, ये स्पीड से मैं अगर इसको ऐसे स्लाइड करूँगा ये सरफेस और ये सरफेस पे, तो मुझे पता चलेगा कि कौन सा सरफेस रफ है। तो इसको क्या कहते हैं, टच इंस्पेक्शन कहते हैं। उसके बाद स्क्रैच इंस्पेक्शन। स्क्रैच इंस्पेक्शन में क्या करना है कि आपको कुछ भी एक सॉफ्ट मटेरियल लेना है, लीड, बैबिट, ऐसा कुछ मटेरियल लेना है। कंसिडर करो ये लीड या बैबिट का मटेरियल है, सॉफ्ट मटेरियल, और ये मेरा वर्क पीस है। अगर वर्क पीस के ऊपर समझो ऐसे लाइन्स है, टूल मार्क्स है, तो मैं क्या करूँगा, ये मटेरियल लूँगा और इसको क्या करूँगा, ऐसे इसके ऊपर ऐसे रब करूँगा। रब करने के बाद इसके ऊपर जो कुछ इंप्रेशंस रहेंगे, स्क्रैचेस रहेंगे, इरेगुलरिटीज़ रहेंगे, वो क्या होंगे, मेरा जो ये सरफेस है ये सरफेस के ऊपर आ जाएंगे। फिर मैं ये सरफेस को क्या करूँगा, मैं उसको ऑब्जर्व करूँगा, फिर इसके ऊपर से मैं डिसाइड करूँगा ये सरफेस कैसा है। उसके बाद आता है सरफेस फोटोग्राफ्स। आपको क्या करना है कि जो वर्कपीस है आपका, वर्कपीस को टेबल पे रखना है और डिफरेंट डिफरेंट इल्यूमिनेशन पे, मतलब अलग अलग लाइट का यूज़ करके, ठीक है, लाइट का इंटेंसिटी बढ़ा के या कम करके आपको क्या करना है, उसके फ़ोटोग्राफ्स लेने हैं। फ़ोटोग्राफ लेने के बाद क्या पता चलेगा आपको, कंसिडर करिए आपका ये वर्क पीस है, यहाँ पे क्या है, ऐसे थोड़ा सा वर्क पीस ये नीचे चला गया है, तो ये यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे अगर आपने फ़ोटोग्राफ लिया तो फोटोग्राफ में ये सरफेस क्या हो जाएगा, डार्क आएगा, और जो सरफेस फ्लैट है वो क्या होगा, प्लेन आएगा, मतलब वहाँ पे ब्लैक मार्क नहीं आएगा। ऐसे फोटोग्राफ में रहता है। In this method photograph of surface are taken using illumination method. In case of vertical illumination method, surface irregularity और scratches appear as a dark spot and flat appear as a bright spot. उसके बाद है माइक्रो इंटरफेरोमीटर। माइक्रो इंटरफेरोमीटर में क्या रहता है कि क्वार्ट्ज के मटेरियल रहता है। क्वार्ट्ज का मतलब एक ऑप्टिकल फ्लैट रहता है। ऑप्टिकल फ्लैट मतलब आपके जो जो ग्लास रहता है स्पेक्स का, वही टाइप में ग्लास रहता है, लेकिन उसका थिकनेस ज़्यादा रहेगा। तो वो थिकनेस का ग्लास को क्या करते हैं, ये वर्क मैं क्या करूँगा, ये मटेरियल है मेरा, इसको क्या कहते हैं, ऑप्टिकल फ्लैट। ये ऑप्टिकल फ्लैट क्या करूँगा, ये जो मेरा जो वर्क पीस है, ये वर्क पीस के ऊपर ऐसे रखूँगा। वर्क पीस के रखने के बाद मैं वहाँ पे एक मोनोक्रोमेटिक लाइट सोर्स आता है। मोनोक्रोमेटिक लाइट सोर्स ऑन करने के बाद ये मैं क्या करूँगा, ये ऑप्टिकल फ्लैट इसके ऊपर रखूँगा। रखने के बाद क्या होगा, अगर ये सरफेस फ्लैट है तो इसके ऊपर एक अलग पैटर्न आएगा। कौन कौन से पैटर्न रहते हैं, एक ऐसे सर्कुलर पैटर्न रहता है, एक पैटर्न ऐसा रहता है, ऐसे अलग अलग टाइप के पैटर्न्स है और उसके हिसाब से आपको आइडेंटिफाई करना पड़ता है कि ये सरफेस जो है वो फ्लैट है या कॉन्केव है या कॉन्वेक्स है, कैसा है, इसके ऊपर से आप उसको आइडेंटिफाई कर सकते हो। उसके बाद माइक्रोस्कोपिक इंस्पेक्शन है। माइक्रोस्कोपिक इंस्पेक्शन में क्या करना है, आपको दो माइक्रोपीस लेना है और दो माइक्रोपीस के क्या करना है, नीचे एक स्टैंडर्ड रखना है, जो आपका स्टैंडर्ड वर्क पीस है वो रखना है, और दूसरे के अंडर क्या करना है, आपको जो आपका मैन्युफैक्चर्ड वर्क पीस है वो रखना है। फिर दोनों को क्या करना है, साइमल्टेनियसली आपको ऑब्जर्व करना है कि दोनों के सरफेस इरेगुलरिटीज़ कैसे है, ठीक है। इसको क्या कहते हैं, माइक्रोस्कोपिक आई इंस्पेक्शन। लेकिन इसमें क्या है, एक फॉल्ट है कि आपका इतना बड़ा वर्क पीस रहेगा तो आपके आई पीस के नीचे कितना सरफेस आएगा, एक कंसिडर करो इतना ही सरफेस आएगा। फिर उसके ऊपर से हिसाब से ही आपको क्या करना पड़ेगा, उसका surface finish आइडेंटिफाई करना पड़ेगा। फिर उसके बाद है यूज़ ऑफ फोटोसेल। फोटोसेल में पता है आपको कि फोटोसेल में क्या होता है, वो जितनी लाइट जाती है उसके हिसाब से वो क्या करता है, लाइट कैच करता है। तो आपको क्या करना है कि जो सरफेस है आपका, वो सरफेस के ऊपर क्या करना है, लाइट छोड़ना है। लाइट छोड़ने के बाद कुछ लाइट क्या होगी, कंसिडर करो ये लाइट आई इसके ऊपर, कुछ लाइट क्या होगी इसके अंदर एब्सॉर्ब हो जाएगी और कुछ लाइट क्या होगी ट्रांसफ़र हो जाएगी, मतलब रिफ्लेक्ट हो जाएगी। वो रिफ्लेक्टेड लाइट क्या करना है आपको, फोटोसेल क्या करेगा, उसको एब्जॉर्ब करेगा, ठीक है। यानी वो जो फोटोसेल से जो एब्जॉर्ब रिफ्लेक्टेड रेज है वो क्या हो जाएंगे, आपको रीडिंग्स बताएंगे, उसको क्या कहते हैं, <clears throat> use of photocell. अभी ये जो मेथड्स है ये इजी है और क्विक है, लेकिन ये रिलायबल नहीं है। आप इससे कुछ क्वालिटी मतलब क्वांटिटी नहीं ले सकते, इसके लिए ये रिलायबल आपका सोर्स नहीं है। अभी नेक्स्ट वीडियो में क्या करेंगे, जो क्वांटिटेटिव मेजरमेंट है उसके कुछ इंस्ट्रूमेंट है वो देखेंगे। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you.